बढ़वानी जीला मुख्याले पर लगातार मोटर साइकल चोरी की घटनाओं को SPDR तेनिवा ने गंभीता से लेकर चोरों की तलाशी के निर्देश जारी किये थे जिस पर थाना प्रभारी राजेश यादों ने मैटीम के मोटर साइकल चोरों को धर दबोच कर चोरी की 11 मोटर साइकल सही दो इंजन जब्त किये जिसका खुलासा SP ने किया मुखबीर की सुषना पर पुलिस होमगार्ड शिवाजी माराठे का पुत्र दुरगेश उर्फ योगे से पूश्ताज की तो पुश्ताज में दुर्गेश ने मोटर साइकलों के संबंद में गुमरहा करते हुए बताया कि मेरा ओटो गेरेज है और ये सारी मोटर साइकले ग्रहकों की है पुलिस द्वारा सक्ती से पूश्ताज पर उसने अपने अन्य पांस सातियों के साथ मिल कर चोरी करना स्विकार किया जिसके बाद पुलिस ने सभी आरोपियों को जिसमें एक नाबालिक भी शामिल है गिरुफतार कर 11 मोटर साइकल वग दो मोटर साइकल इंजन जप्त किये दुर्गेश का गेरेज होने से चंद मिन्टों में गाडियों के पार्स अलग कर दूसरी गाडियों में लगा देता था जिससे गाड़ी पहच्चानने में नहीं आती थी दुर्गेश होमगार्ड शिवाजी मराठे का पुत्र है बाउजुद अपरात करने से नहीं चुका बढ़वानी से अतुल कुमाद की रिपोर्ट कर दुर्गेश बढ़डे था एक प्रदीप था और तुर्गेश बढ़डे परस्टेंड पे एक आटोगिरज चलाता है तो उसको बलाके पुर्श्टाश की तो उसने सुधार किया गया वो उसने गाड़ी मठाई है इसने सुधाए गाड़ी है और जानी गाड़ी हुटे कि और तुर्गेश भाना में उसके इंजिन चेंज करना पाड़ चेंज करके और टेम डेम डेटकी पुतल करेंगे वो चातर है और सारी गाडिया जो है अपने से दोस्तों को चलाने के लिए परोसन दे रहे थी तो इस तरीम से यहने की दूगेश और उसके जो अन्य साथी है चार आने लोग इनी से टोटल ग्यारा गाड़ी परामत हो गी और इसमे अलाब गाड़ी जो थाना को तवाली परवादी की है अब बादी जो चार गाड़ी अज़ थाना से इसमें खरवों ना थे तर्वों की गाड़िया पिचाथ है इसमें नावाली गारों की एक लड़का जी नावाल के 16 सब्सक्राइब का है जो इसके इस गयंग सब्सक्राइब जो गाड़ी उठाने में मदब करता हो रेकिका उ अब जो पर होई है बिल्कुल सबी नावे के हैं और सबी एठाव गाड़ी चुराने का कारण के लाए सामदेर गाड़ी चुराने का विशेच करण तो प्रविश्चे बढ़ गया थे और इहों अपनी सारी गाड़ी दोस्तों को एती तो मैनली तो आतिला भी पाप्सक्रा सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाने के लिए आप हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें